याकूब की पत्री पहला अध्याए परमेश्वर के और प्रभुईश्य मसीह के दास याकूब की ओर से उन बारहों गोत्रों को जो तितर बितर होकर रहते हैं, नमस्कार पहुँचे. हे मेरे भाईयों, जब तुम नाना प्रकार की परिक्षाओं में पड़ो, तो इसको पूरे आनंद की बात समझो, यह जानकर कि तुम्हारे विश्वास के परखे जाने से धीरज उत्पन होता है, पर धीरज को अपना पूरा काम करने दो, कि तुम पूरे और सिध हो जाओ, औ तुम में किसी बात की घटी न रहे, पर यदि तुम में से किसी को बुद्धी की घटी हो, तो परमेश्वर से मांगे, जो बिना उलाहना दिये सब को उदारता से देता है, और उसको दी जाएगी, पर विश्वास से मांगे, और कुछ संदेह न करे, क्योंकि संदेह करने व अपनी सारी बातों में चंचल है, दीन भाई अपने उचे पत पर घमन करे, और धन्वान अपनी नीच दशा पर, क्योंकि वे घास के फूल की नाई जाता रहेगा, क्योंकि सूर उदे होते ही कली धूप पड़ती है, और घास को सुखा देती है, और उसका फूल जढ़ जा परता है, क्योंकि वे खरा निकल कर जीवन का वे मुकुट पाएगा, जिसकी पृतिग्या प्रभु ने अपने प्रेम करने वालों को दी है, जब किसी की परीक्षा हो, तो वे यह न कहे कि मेरी परीक्षा पर्मेश्वर की ओर से होती है, क्योंकि न तो बुरी बातों से पर पाप को जनता है और पाप जब बढ़ जाता है तो मृत्य को उत्पन करता है। हे मेरे प्रेभायो, धोखा न खाओ, क्योंकि हर एक अच्छा वर्दान और हर एक उत्तम दान ऊपर ही से है, और जोतियों के पिता की ओर से मिलता है, जिसमें न तो कोई परिवर्तन हो सकता है, और न अदल बदल के कारण उस पर छाया पड़ती है। उसने अपनी ही इच्छा से हमें सत्ति के वचन के द्वारा उत्पन किया, ताकि हम उसकी स्रश्टी की हुई वस्तुओं में से एक प्रकार के प्रथम फल हो। इसलिए सारी मलिंता और बैरभाव की बढ़ती को दूर करके उस वचन को नम्रता से ग्रहन कर लो, जो हिर्दय में बोया गया और जो तुम्हारे प्राणों का उद्धार कर सकता है। आपको देख कर चला जाता और तुरंत भूल जाता है कि मैं कैसा था। पर जो व्यक्ति स्वतंत्रता की सिध्ध व्यवस्था पर ध्यान करता रहता है, वह अपने काम में इसलिए आशिश पाएगा कि सुनकर भूलता नहीं, पर वैसा ही काम करता है। यदि कोई अपने आपको भक्त समझे और अपनी जीव पर लगाम न दे, पर अपने हिर्दय को धोका दे, तो उसकी भक्ती व्यर्थ है। याकूब की पत्री दूसरा अध्याए नहां खड़ा रहे या मेरे पाओं की पीड़ी के पास बैठ, तो क्या तुमने आपस में भेद भाव न किया और कुविचार से न्याय करने वाले न ठहरे। हे मेरे प्रियभायों सुनो, क्या परमेश्वर ने इस जगत के कंगालों को नहीं चुना, कि विश्वास में धनी और उस राज्य के अधिकारी हों, जिसकी प्रतिग्या उसने उन से की है, जो उससे प्रेम रखते हैं, पर तुमने उस कंगाल का अपमान किया, क्या धनी लोग तुम पर अत्याचार नहीं करते, और क्या वे ही तुम्हें कचहरियों में घसीट-घसीट कर नहीं ले जाते, क्या वे उस उत्तम नाम की निंदा नहीं करते, जिसके तुम कहलाए जाते हो, तो भी यदि तुम पवित्र शास्त्र के इस वचन की अनुसार, क कि तू अपने पडूसी से अपने समान प्रेम रख सच मुछ उस राज व्यवस्था को पूरि करते हो, तो अच्छा ही करते हो, पर यादि तुम पक्षपात करते ओ, तो पाप करते हो, और व्यवस्था तुमें अपराधी ठहराती है, क्योंकि जो कौई सारी व्यवस्था का पालन करता है, परंतु एक ही बात में चूक जाए, तो वह सब बातों में दोशी ठहरा, इसलिए कि जिसने यह कहा कि तू व्यविचार ना करना, उसी ने यह भी कहा कि तू हत्या ना करना, इसलिए यदि तूने व्यविचार तू नहीं किया, पर हत्या की, तो भी तू व्यव की उसका न्याय बिना दया के होगा, दया न्याय पर जैवंत होती है। जो वस्तुमें देह के लिए आवश्यक हैं, वह उन्हें न दे, तो क्या लाब? वैसे ही विश्वास भी, यदि कर्म सहित न हो, तो अपने सुभाव में मरा हुआ है। बरन कोई कह सकता है कि तुझे विश्वास है और मैं कर्म करता हूँ। तु अपना विश्वास मुझे कर बिना तो दिखा, और मैं अपना विश्वास अपने कर्मों के द्वारा तुझे दिखाऊंगा। तुझे विश्वास है कि एक ही परमेश्वर है, तु अच्छा करता है। दुष्टात्मा भी विश्वास रखते और थर-थराते हैं, पर हे निकमे मनुष, क्या तु यह भ देख लिया, कि विश्वास ने उसके कामों के साथ मिलकर प्रभाव डाला है, और कर्मों से विश्वास सिध हुआ, और पवित्र शास्तर का यह वचन पूरा हुआ, कि इबराहीम ने परमेश्वर की प्रतीती की, और यह उसके लिए धर्म गिना गया, और वह परमेश्वर का मित्र कहलाया, सो तुमने देख लिया कि मनुष केवल विश्वास से ही नहीं, बरन कर्मों से भी धर्मी ठहरता है, वैसे ही रहा वेश्या भी, जब उसने दूतों को अपने घर में उतारा और दूसरे मार्ग से विदा किया, तो क्या कर्मों से धर्मिक न ठहरी? निदान जैसे देह आत्मा बिना मरी हुई है, वैसा ही विश्वास भी कर्म बिना मरा हुआ है। वही तो सिध्ध मनुश्य है और सारी देह पर भी लगाम लगा सकता है। जब हम अपने वश्मे करने के लिए घोडों के मुह में लगाम लगाते हैं, तो हम उनकी सारी देह को भी फेर सकते हैं। देखो, जहाज भी यद्धिपी ऐसे बड़े होते हैं और प्रचंड वायू से चलाए जाते हैं, तो भी एक छोटी सी पतवार के द्वारा मांजी की इक्छा के अनुसार घुमाए जाते हैं। वैसे ही, जीब भी एक छोटा सा अंग है और बड़ी बड़ी दींगे मारती हैं। देखो, थोड़ी सी आग से कितने बड़े बन में आग लग जाती है। जीब भी एक आग है। जीब हमारे अंगों में अधर्म का एक लोक है और सारी देह पर कलंक लगाती है और भवचक्र में आग लगा देती है और नरक कुंड की आग से जलती रहती है। क्योंकि हर प्रकार के बन पशु, पक्षी और रेंगने वाले जन्तु और जल्चर तो मनुष जाती के वश में हो सकते हैं और हो भी गए हैं पर जीब को मनुष्यों में से कोई वश में नहीं कर सकता। वे एक ऐसी बला है जो कभी रुकती ही नहीं, वे प्राण नाशक विश से भरी हुई है। इसी से हम प्रभु और पिता की स्तुती करते हैं, और इसी से मनुष्यों को जो परमेश्वर के स्वरूप में उत्पन हुए हैं, श्राप देते हैं. एक ही मुह से धन्यवाद और श्राप दोनों निकलते हैं. हे मेरे भाईयो, ऐसा नहीं होना चाहिए. क्या सोते के एक ही मुह से मीठा और खारा जल दोनों निकलता है? हे मेरे भाईयो, क्या अंजीर के पेड़ में जैतून या दाख की लता में अंजीर लग सकते हैं? वैसे ही खारे सोते से मीठा पानी नहीं निकल सकता. तुम में ग्यानवान और समजधार कौन है? जो ऐसा हो वे अपने कामों को अच्छे चालचलन से उस नम्रता सहित प्रगट करे जो ग्यान से उत्पन होती है. पर यदि तुम अपने अपने मन में कड़वी डाह और विरोध रखते हो, तो सत्य के विरोध में घमंड न करना और न तो जूट बोलना. यह ग्यान वह नहीं, जो उपर से उतरता है, बरन सांसारिक और शाररिक और शैतानी है. इसलिए कि जहां डाह और विरोध होता है, वहां बखेडा और हर प्रकार का दुश्कर्म भी होता है. पर जो ग्यान उपर से आता है, वह पहले तो पवित्र होता है, फिर मिलनसार, कोमल और म्रदभाव और दया और अच्छे फलों से लदा हुआ और पक्षपात और कपट रहित होता है, और मिलाप करने वालों के लिए धार्मिक्ता का फल मेल मिलाप के साथ बोया जाता है. याकूब की पत्री चौथा अध्याए मांगते हो और पाते नहीं, इसलिए कि बुरी इच्छा से मांगते हो ताकि अपने भोग बिलास में उड़ा दो. हे वेविचारिनियों, क्या तुम नहीं जानती कि संसार से मित्रता करनी परमेश्वर से बैर करना है? सो जो कोई संसार का मित्र होना चाहता है, वे अपने आपको परमेश्वर का बैरी बनाता है. क्या तुम यह समस्ते हो कि पवित्र शास्त्र व्यर्थ कहता है? जिस आत्मा को उसने हमारे भीतर बसाया है, क्या वे ऐसी लालसा करता है जिसका प्रतिफल डाह हो? वे तो और भी अनुग्रह देता है, इस कारण यह लिखा है, कि परमेश्वर अभिमानियों से विरोध करता है, पर दीनों पर अनुग्रह करता है. इसलिए परमेश्वर के आधिन हो जाओ, और शैतान का सामना करो, तो वे तुम्हारे पास से भाग निकलेगा. परमेश्वर के निकट आओ, तो वे भी तुम्हारे निकट आएगा. हे पापियों, अपने हाथ शुद्ध करो, और हे दुचित्ते लोगों, अपने हृदय को पवित्र करो, दुखी हो और शोक करो, और रो, तुम्हारी हसी शोक से और तुम्हारा आनंद उदासी से बदल जाए. प्रभु के सामने दीन बनो, तो वे तुम्हें शिरोमनी बनाएगा. हे भाईयों, एक दूसरे की बदनामी न करो, जो अपने भाई की बदनामी करता है, या भाई पर दोश लगाता है, वे विवस्था की बदनामी करता है, और विवस्था पर दोश लगाता है, और यदि बचाने और नाश करने की सामर्थ है। तु कौन है जो अपने पडोसी पर दोश लगाता है। तुम जो यह कहते हो कि आज या कल हम किसी और नगर में जाकर वहां एक वर्ष बिताएंगे और व्योपार करके लाब उठाएंगे और यह नहीं जानते कि कल क्या होगा। सुनतो लो, तुम्हारा जीवन है ही क्या, तुम तो मानो भाप समान हो, जो थोड़ी देर दिखाई देती है, फिर लोप हो जाती है। इसके विप्रीत, तुम्हें यह कहना चाहिए, कि यदि प्रभु चाहे तो हम जीवित रहेंगे और यह या वह काम भी करेंगे। पर अब तुम अपनी डींग पर घमंड करते हो, ऐसा सब घमंड बुरा होता है। इसलिए जो कोई भलाई करना जानता है और नहीं करता, उसके लिए यह पाप है। याकूब की पत्री पांच्वा अध्याए इन मजदूरों ने तुमहरे खेत काटे, उनकी वह मजदूरी तो तुमने धोखा दे कर रख ली है, चिला रही है और लमने वालों की दोहाई सिनाओं के प्रभु के कानों तक पहुँच गई है। तुम प्रत्वी पर भोग विलास में लगे रहे और बड़ा ही सुख तुमने इस बध के दिन के लिए अपना हिर्दय का पालन पोशन करके मोटा ताजा किया। तुमने धर्मी को दोशी ठहरा कर माण डाला, वह तुम्हारा सामना नहीं करता। सो हे भायो प्रभु के आगमन तक धीरज धरो, देखो ग्रहस्त प्रत्वी के बहुमूले फल की आशा रखता हुआ, प्रत्थम और अंतिम बर्षा होने तक धीरज धरता है। तुम भी धीरज धरो और अपने हिर्दय को द्रड करो, क्योंकि प्रभु का शुभागमन निक से बाते की, उन्हें दुख उठाने और धीरज धरने का एक आदर्श समझो। देखो, हम धीरज धरने वालों को धन्य कहते हैं, तुमने एयूप के धीरज के विशे में तो सुना ही है, और प्रभु की ओर से जो उसका प्रतिफल हुआ, उसे भी जान लिया है, जिस से प्र जंत करुणा और दया प्रगट होती है, पर हे भायो, सबसे स्रेष्ट बात यह है, कि शपत ना खाना, ना स्वर्ग की, ना प्रत्वी की, ना किसी और वस्तु की, पर तुम्हारी बात्चीत हां की हां, और नहीं की नहीं हो, कि तुम दंड के योग्य ना ठेरो, यदि तु में कोई रोगी हो, तो कलीसिया के प्राचीनों को बुलाए, और वे प्रभु के नाम से उस पर तेल मल कर उसके लिए प्रार्थना करें, और विश्वास की प्रार्थना के द्वारा रोगी बच जाएगा, और प्रभु उसको उठा कर खड़ा करेगा, और यदि उसने भी किये हो, तो उनकी भी शमा हो जाएगी, इसलिए तुम आपस में एक दूसरे के सामने अपने अपने पापों को मान लो, और एक दूसरे के लिए प्रार्थना करो, जिससे चंगे हो जाओ, धर्मी जनकी प्रार्थना के प्रभाव से बहुत कुछ हो सकता है, एलिया भी तो हमारे समान दुख सुख भोगी मनुश्य था, और उसने गिडगड़ा कर प्रार्थना की, कि मेह न बरसे, और साले तीन वर्ष तक भूमी पर मेह नहीं बरसा, फिर उसने प्रार्थना की, तो आकाश से वर्षा हुई और भूमी फलवंत हुई, हे मेरे भाईयो, यदि तुम में कोई सत्य के मारक से भटक जाए, और कोई उसको फेर लाए, तो वह यह जान ले, कि जो कोई किसी भटके हुए पापी को फेर लाएगा,